Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. CTET जनवरी के लिए आवेदन की प्रक्रिया अभी भी चल रही है। यदि आपने फॉर्म भर दिया है तो बहुत बेहतर है, तैयारी करिए और अपने एग्जाम को निकालिए, चाहे आपने सीटेट पेपर वन के लिए फॉर्म भरा है या पेपर टू के लिए, ठीक है। जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है तो आपको पता ही होगा कि लास्ट डेट बढ़ गया है। पहले लास्ट डेट थी तेईस नवंबर, लेकिन अभी भी आवेदन हो रहा है और लास्ट डेट देखिए साफ साफ बताया गया सत्ताईस नवंबर हो गया है, ठीक। तो आप यहाँ पर क्लिक करके अपना फॉर्म भर सकते हैं। पूरा फॉर्म कैसे भरना है मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स हमारा चेक कर सकते हैं। बहुत सारे छात्रों की मांग थी कि बिहार की शिक्षक भर्ती में जो दूसरे चरण की प्रक्रिया चल रही है इसमें CTET Appearing को मौका दिया जाए, लेकिन बीपीएससी ने इस बार CTET Appearing को मौका नहीं दिया, ठीक है। बहुत सारे छात्र हताश हो गए, कुछ लोगों ने तो फॉर्म ही नहीं भरा सीटेट का कि जब CTET Appearing को मौका मिल नहीं रहा है तो छोड़िए, इतना महंगा फॉर्म है सीटेट का, हज़ार बारह सौ का हम नहीं भरेंगे, अगली बार दे लेंगे। दोस्तों आप ये गलती मत करिएगा, क्योंकि इस बार अपेयरिंग को मौका नहीं मिला है, अगली बार भी अपेयरिंग को मौका नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपको पहले से सीटेट पास करके रखना होगा। यदि आप डीएलएड स्टूडेंट हैं, ग्रेजुएशन डीएलएड दोनों किया है तो आप दोनों पेपर दे सकते हैं सीटेट का, पेपर वन पेपर टू। बीएड वाले स्टूडेंट हैं तो पेपर टू ही आपको देना होगा, ठीक है। तो आपको पहले से सीटेट पास करके रखना होगा। इस बार देखिए कितनी बड़ी भर्ती आई सिक्स टू एट के लिए, तो जो लोग पहले से पास हैं वो लोग आवेदन किए हुए हैं और आराम से वो परीक्षा देंगे। एग्जाम डेट्स का भी ऐलान हो गया है। बीपीएससी ने अपेयरिंग को मौका इस वजह से नहीं दिया क्योंकि उनको परीक्षा जल्दी करानी थी, उनका रिजल्ट उनको जल्दी देना था। सात से सोलह दिसंबर के बीच में सभी परीक्षाएं बीपीएससी करा लेगा, उसके बाद रिजल्ट वो जल्द ही जारी करेंगे। यदि वो CTET Appearing को मौका देते तो फिर उनको इक्कीस जनवरी तक सीटेट एग्ज़ाम का वेट करना पड़ता, फिर सीटेट रिजल्ट का वेट करना पड़ता और प्रक्रिया फिर लंबी खिंच जाती। बीपीएससी बुलेट ट्रेन की स्पीड से काम कर रहा है, सबको पता है, इस वजह से अपेयरिंग को मौका नहीं मिला। तो इस बार जो छात्र एग्ज़ाम देंगे 21 जनवरी वाला, ठीक है, तो अगली जो बिहार की शिक्षक भर्ती होगी आप उसमें शामिल हो जाएंगे। खबर आ रही है कि अगले साल यानी 2024 में अगस्त में फिर शिक्षक भर्ती होगी, ठीक है। कल बिहार के एसीएस अपर मुख्य सचिव के के पाठक जी ने भी कहा कि अगस्त में पचास हज़ार फिर से भर्ती होने जा रही है बीपीएससी के माध्यम से। और बिहार सरकार की तरफ से भी ये कहा जा चुका है कि बिहार में अब हर साल शिक्षक भर्ती होगी और देख सकते हैं कि अगस्त में विज्ञापन जारी होगा। तो सरकार की तरफ से ये खबर है, ठीक है। बीपीएससी हर साल अब शिक्षक भर्ती निकालेगा, हर साल नहीं तो कम से कम एक दो साल तो आएगा ही आएगा, और अगले साल अगस्त में भर्ती आने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि के के पाठक जी ने भी कल इस संबंध में साफ साफ बताया है। बीपीएससी और शिक्षा विभाग में सहमति बन गई है, तो यदि आपने इस बार सीटेट दिया तो अगली बार आप शामिल हो सकते हैं, नहीं तो फिर अगली बार सेम यही समस्या आ जाएगी। जुलाई में या अगस्त में फिर से नोटिफिकेशन आएगा सीटेट का और फिर अपियरिंग को मौका नहीं मिलेगा और फिर आप ऐसे ही फिर देखते रह जाएंगे। तो फॉर्म भरें, मेहनत करके परीक्षा पास करें, सिर्फ फॉर्म भरने से मतलब नहीं है, एग्ज़ाम को निकालना भी ज़रूरी होगा। ये रहा आज की वीडियो में एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.